Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज की वीडियो में आपको बहुत ज़्यादा लर्निंग मिलने वाली है कि कैसे आप लाइव मार्केट में अपने ट्रेड्स को प्लान करते हैं और लाइव मार्केट में ट्रेड्स को प्लान किया जाता है और ट्रेड आपके अकॉर्डिंग नहीं बैठता है तो कैसे आप अपने पोजीशंस को जल्दी से स्क्वायर ऑफ कर लेते हैं और दोबारा एंट्री कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले बात करते हैं कि कल हमने डिस्कस किया था कि मार्केट का एक ट्रेंड लाइन चल रही थी, इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन हुआ, ब्रेकडाउन करके आपने कल ये मार्केट हमारा पूरा साइडवेज होकर, तो हमने प्लान किया था कि मार्केट अगर ये जो ये ट्रेंड लाइन चल रही है इसके ऊपर अगर मार्केट जाएगा तो हम इसको बाय को प्लान करेंगे सी साइड में, लेकिन मार्केट डायरेक्टली आज गैप डाउन ओपन हुआ। क्लियर, मॉर्निंग का ट्रेड हम मिस कर गए क्योंकि आज मकर संक्रांति है, तो अब मॉर्निंग में बहुत सारे काम रहते हैं, तो इस चक्कर में आज नहीं ट्रेड हो पाया, तो हमने जो रिवर्सल ट्रेड होता है मार्केट में उसको हमने ट्रेड नहीं कर पाए। अब देखिए, जब पहला कैंडल बना मार्केट का, ये पहला लो बना और यहाँ से मार्केट रिवर्स हो गया। रिवर्स बनने के बाद यहाँ पर थोड़ा सा स्टेबल हुआ और फिर मार्केट तुरंत जो गैप डाउन हुआ था मार्केट इसमें ऑलमोस्ट जो कल का लो था इसको रिटेस्ट करने के पास आ गया, रिटेस्ट किया और वापस यहाँ से सेल ऑफ आ गया। क्लियर, इस टाइम पे मार्केट में हम आए, इस टाइम पे मार्केट में आए तब तक ऑलरेडी मार्केट में जो रिट्रीटमेंट होता है, रिटेस्ट होता है, ये हो चुका था। फिर हमें क्या वेट करना था मार्केट को फिर से एंट्री करने के लिए। अब देखिए एंट्री कैसे बनती है। आप देखेंगे जैसे आज आज का डे लो है वैसे ही मार्केट नीचे आज के डे लो पाया और यहाँ पे एक तरह से डोजी टाइप की कैंडल बनाए। That means यहाँ पे मार्केट जो है डिसाइड नहीं कर पा रहा था मार्केट को ऊपर जाना है या नीचे जाना है। क्लियर, और आज के लोग एक और कंसर्न था कि अगर आज के लो को ब्रेक करता है then market में और ज़्यादा फॉल आ सकती है। ठीक है, तो यहीं पे हमने एक थोड़ा सा स्लाइटली रिस्की ट्रेड लिया कि अगर मार्केट यहाँ पे एक कैंडल बना रहा है that means market ऊपर जाने की कोशिश करेगा। तो जैसे इस कैंडल का हाई ब्रेक किया मैंने यहाँ पे ट्रेड लिया। आप देखेंगे कि अगर थोड़ा सा वेट करते हैं तो एक तरह से ये आपका मॉर्निंग स्टार टाइप का फॉर्मेशन हो रहा है। That is आप देखेंगे कि मार्केट आपको डायरेक्टली ऊपर से नीचे आ रहा था, तो यहाँ पे एक मॉर्निंग स्टार टाइप का फॉर्मेशन हुआ था। काइंडली आपको वेट करना चाहिए था कि मार्केट इसको ब्रेकआउट करे, लेकिन थोड़ा अर्ली ट्रेड ले लिया कि मार्केट कभी कभी होता क्या है कि इस ऐसे सिचुएशन में बहुत जल्दी जंप लगा लेता है। ठीक है, तो उस केस से बचने के लिए हमने कहा कि पूरे बॉटम पे इसको बाय किया, हमने यहाँ पे बाय किया thirty eight thousand three hundred की सी बाय करने के लिए अपने टेलीग्राम चैनल पे हमने दिया भी बाय करने के लिए। लेकिन मार्केट आप देखें जब इसको हाई कायदे में क्या होता है, नेक्स्ट कैंडल जो होनी चाहिए थी ये इसके हाई को ब्रेक ब्रेक करके ऊपर जानी चाहिए थी ग्रीन कैंडल फॉर्म में। लेकिन यहाँ पे आप देखें कि विक्स बनने स्टार्ट हो गए कैंडल के। अब जैसे विक बनने स्टार्ट हो गए, पहला कैंडल का विक बना, फिर सेकंड कैंडल का विक बन, विक बनना स्टार्ट हो गया। That means market try नहीं कर पा रहा था ऊपर जाने के लिए, मीन्स आपके बुल्स जो है यहाँ पे आ नहीं पा रहे थे। तो फिर तुरंत ही मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पे भी मैसेज किया कि अपने पोजीशन को जो भी हमें पंद्रह से बीस पॉइंट मिल रहे थे उसको बुक करिए और एग्जिट करिए इस पोजीशन को, क्योंकि यहाँ पे बार बार विक्स बन रहे थे। ठीक है, इसका मतलब ये होता है कि आप सेलर्स हावी हो रहे हैं, बुल्स यहाँ पे कमजोर पड़ रहे हैं। और हुआ भी वैसे ही, मार्केट देखेंगे इस लेवल को आया, फिर से इसी लेवल को रिटेस्ट किया और यहाँ से स्लाइटली फिर नीचे आ गया। अब यहाँ पे एक और कंसर्न था मार्केट में, क्योंकि अब मार्केट में आप सेल साइड प्लान नहीं कर सकते थे। हुआ क्या था कि मार्केट अब ऑलरेडी इतना सेल ऑफ हो चुका था मार्केट में, सुबह में भी सेल ऑफ हो चुका था और अभी भी सेल ऑफ हो चुका था। और नीचे आप देखेंगे थर्टी एट थाउजेंड एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस सपोर्ट बना हुआ है, क्योंकि आप सबसे ज्यादा पुट राइटर्स खड़े हैं। तो किसी भी हाल में मार्केट इस को रिस्पेक्ट करता, क्लियर। लेकिन फिर भी आज फेस्टिवल था और आप पूरे टाइम पे हम सिस्टम पर नहीं बैठ सकते थे, तो एक सेफ ट्रेड जिसको बोलते हैं, एक सेफ ट्रेड आपको पता होना चाहिए कि कब आप ट्रेड लेना है। सेफ ट्रेड हमने प्लान किया कि यहाँ पे हमने पुट कॉल स्प्रेड बनाया, put call put call spread यहाँ पे बनाया। उसमें क्या किया हमने, यहाँ पे thirty eight thousand one hundred का पुट को शॉर्ट कर दिया और इसको कवर करने के लिए हमने thirty seven thousand two hundred की पी को बाय कर लिया ताकि हमें जो मार्जिन का लेवरेज मिल जाए ये मिल जाए। तो यहाँ पे हमने उस चीज़ को प्लान किया कि मार्केट जाहिर सी बात है इसके नीचे नहीं जाएगा, एक कंसर्न था कि नहीं, नहीं जाएगा और जाएगा भी तो ऊपर चला आएगा, लेकिन फिर भी एक सब अपने मार्जिन बेनिफिट के लिए और सेफ्टी के लिए हमने इसको बाय किया, क्लियर। और उसका देखिए मार्केट यहाँ से आपका आराम से ऊपर चलता गया और हर लेवल पे चलता गया। और आप देखेंगे कि जो मैंने थंबनेल में भी बनाया कि market U turn, bank Nifty U turn, आप देखेंगे कि मार्केट बैंक निफ्टी ने कैसे यू टर्न किया, आपको ऑलमोस्ट यहाँ से आकर फिर यू टर्न किया। और आप लास्ट में देखेंगे लास्ट our में एक तरह से इसने कैप कप एंड हैंडल बना के कप हैंडल फॉर्मेशन करके भी ब्रेकआउट करके लास्ट में इसी लेवल पे वापस, मतलब जिस लेवल को ब्रेकआउट किया तो उसी लेवल को वापस रिटेस्ट करने आ गया, क्लियर। तो ये आपका ट्रेड हुआ आज का और कैसे इसको प्लान कर सकते थे हम, ठीक है। अब ये तो बात होगी आज की। अब बात करते हैं मंडे को क्या हो सकता है, ठीक है। तो मंडे को समझने के लिए चलते हैं पहले हम डेली टाइम फ्रेम में, ताकि और अच्छे से हमको समझ पे आ पाए आखिर हो क्या रहा है, क्लियर। अब डेली टाइम फ्रेम में जब स्विच करेंगे मार्केट को, इस कैंडल्स को, तो आप देखेंगे एक अलग ही फॉर्मेशन मार्केट का, बैंक निफ्टी का एक अलग ही फॉर्मेशन होता है, है। आप देखेंगे परसों के दिन में एक डोजी कैंडल बनाया, मार्केट डिसाइड नहीं कर पाया, फिर एक रेड कैंडल बनाया जिसने प्रीवियस डे लो को ब्रेक करके क्लोज कर दिया, और आज अगेन एक हैमर टाइप कैंडल बनाया। और इससे पहले भी अगर देखेंगे तो सेम हैमर टाइप कैंडल भी बनाया हुआ था इसके पहले भी, और हैमर टाइप कैंडल इस टाइम बनाने के बाद अच्छा खासा गैप अप हुआ था सेम, और आज भी हैमर टाइप का कैंडल बनाया और सेम लेवल पे भी बनाया। आप देखेंगे अगर आप इसको दोनों की लो देखेंगे तो सेम लो दोनों का है, क्लियर। तो इसलिए आप इसमें मंडे का ट्रेड थोड़ा सा ट्रिकी होगा, क्योंकि आप देखेंगे कल को H D F C bank के रिजल्ट आने वाले हैं और ये बैंक निफ्टी में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि अगर इसके बहुत ज़्यादा वेटेज है, अगर इसके रिजल्ट अच्छे आए तो bank Nifty directly gap up open होगा, अगर रिजल्ट इसके अच्छे नहीं आए तो बैंक निफ्टी गैप डाउन होगा। इसकी पॉसिबिलिटी हम कर सकते हैं कि ये काफ़ी असर डालता है इसके ऊपर, ठीक है। तो इसको ट्रेड कैसे करते हैं, ट्रेड करने देखिए सिंपल बहुत तरीका, बहुत ही आसान तरीका ट्रेड करने के लिए। अगर गैप डाउन आप अगर गैप अप होता है तो again thirty eight thousand five hundred thirty eight thousand five hundred fifty का इंपॉर्टेंट लेवल है, इसके ऊपर अगर पाँच मिनट तक सस्टेन करता है, क्लियर, तब हम सीधे सी को अप्लाई प्लान करेंगे बाई करने के लिए। अदरवाइज अगर यहाँ पर एक इन्वर्टेड हैमर टाइप का कैंडल बनाता है रेड कैंडल, ठीक है, तब यहाँ पे सेल का हम प्लान कर पाएंगे, क्योंकि ये हमारा एक रेजिस्टेंस भी अच्छा खासा बना हुआ है, क्लियर। अगर गैप अप होता है तो, अगर गैप अप नहीं होता, अगर कहीं इसी के आसपास कहीं ओपन होता है तो जैसे ही आज के हाई को ब्रेक करता है मार्केट, वैसे ही हम इसको बाय को प्लान नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि अगर इसको आप देखेंगे तो ये आपका thirty eight thousand three seventy के आसपास है, thirty eight thousand three seventy है, और अगेंस्ट इसके बाद फिर आपका अगला रेजिस्टेंस जो है thirty eight thousand five hundred fifty and thirty eight thousand five hundred resistance है, क्लियर। तो हमारे पास ज़्यादा मार्जिन, ज़्यादा रिस्क रिवॉर्ड ज़्यादा फेवरेबल नहीं बैठ रहा है, तो हम इस चीज़ का वेट करेंगे कि मार्केट इस को जब तक पार ना करे।
तब तक दोनों ही कंडीशन हम बाय प्लान नहीं करेंगे। अब बात करते हैं मार्केट गैप डाउन होता है, गैप डाउन होने के बाद अगेन हम इसी ले, ये लेवल बहुत इंपॉर्टेंट हमारा फिर से होने वाला है, थर्टी एट थाउजेंड का जो लेवल है फिर से हमारा बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगेन अगर यहाँ मार्केट फिर से आता है तो यहाँ पे डेफिनेटली बाय को हम प्लान करेंगे, लेकिन मैं आपको कहूंगा कि आप नेक्स्ट बाय मत जाइएगा, आप एक स्प्रेड बनाकर चले जाइएगा। इससे क्या होगा, मार्केट जो वॉलेटिलिटी होगी इसको आप झेल पाएंगे और आपके कैपिटल भी प्रोटेक्ट रह पाएगा। क्लियर। चलिए अब बात कर लेते हैं निफ्टी के बारे में। निफ्टी आज निफ्टी ने क्या किया। बैंक निफ्टी के मुकाबले आप देखेंगे निफ्टी ज्यादा स्ट्रॉन्ग लग रहा है। कल हम बात कर रहे थे कि बैंक निफ्टी जो है एक चैनल में चल रहा है और उसी चैनल में चलते हुए चल, चले आ रहा है। इससे पहले भी आप देखेंगे बैंक निफ्टी ने पिछले भी एक चैनल में चल रहा था, उसका फिर गैप अप गैप अप हुआ और फिर से एक चैनल में चलेगा। और आज भी क्या हुआ, आज सीधे गैप डाउन हुआ मार्केट। गैप डाउन होकर अगेन जो एक बैंक निफ्टी में एक एटीन थाउजेंड वन हंड्रेड का लेवल है या एटीन थाउजेंड जानते हैं आप, नीचे एटीन थाउजेंड बहुत ही स्ट्रॉन्ग जो है सपोर्ट है। क्लियर। और आज की डेट में जो है एटीन थाउजेंड टू हंड्रेड पे बहुत ज्यादा पुट राइटिंग हो रखी है। मतलब एटीन थाउजेंड टू हंड्रेड को आप ऐसे समझिए कि पुट राइटर्स भी और कॉल राइटर दोनों पे भी हावी थे कि दोनों ही दोनों ही की मार्केट जो इसके ऊपर नहीं जाएगा और ये कहते हैं मार्केट नीचे जाने नहीं देंगे। और हुआ भी एक, आप देखें फर्स्ट फिफ्टीन मिनट्स कैंडल में एक बहुत बड़ी टेल बनी, विक बनी, टेल बनी, ठीक है। अब इसका मतलब क्या हुआ था कि यहाँ पे जो सेलर्स थे वो मार्केट लेकर तो नीचे आए, लेकिन इसके पीछे इसको बायर्स ऊपर ले जाए। देखिए हर कैंडल्स के पीछे एक साइकोलॉजी होती है, अगर आप साइकोलॉजी को भी समझ के कैंडल्स के पीछे का तो आप काफी आप, प्लानिंग आपकी अच्छी खासी हो जाएगी। अगर आप देखें ध्यान से इस, इसको कि आपको एक लर्निंग भी इसमें है, कैंडल स्टिक को कैसे रीड करते हैं, कैंडल स्टिक के बारे में सभी जानते हैं, हम सभी ने पढ़ा हुआ है कि मार्केट ओपन तो हुआ, क्लियर, मार्केट नीचे भी आया, लेकिन इसको क्लोज कहाँ कराया गया, क्लोज is the important. अगर यहाँ पे बुल्स हावी हो गए तो सेलर्स कमजोर पड़ गए, क्योंकि बुल्स जो है मार्केट को यहां से ऊपर लेकर गए, सेलर्स क्या कि मार्केट को यहां से लेकर यहां तक आए लेकिन वो कंट्रोल नहीं कर पाए और यहां से लेकर बुल्स यहां पे हावी रहे। आप देखेंगे कि यहाँ पे जो बुल्स ज्यादा सेलर्स कमजोर है, बुल्स हावी है, क्योंकि आप इसकी पूरी कैंडल की बॉडी देख लीजिए, पूरा कैंडल का लेंथ, और इसके फिफ्टी परसेंट के ऊपर मार्केट क्लोज करा दिया। That means यहाँ पे बुल्स जो है हावी हो गए। और उसके जैसे ही यह कंफर्मेशन हुआ, नेक्स्ट कैंडल आप देखेंगे तुरंत इसने बड़ी सी रेड कैंडल बनाया। अगेन यहाँ पे एक रेजिस्टेंस था, जाहिर सी बात है जिन लोगों ने यहाँ पे बाय किया तो उसने प्रॉफिट बुक किया और मार्केट फिर से नीचे आया और आके देखिए वापस इसी लेवल पे, क्योंकि इंपॉर्टेंट लेवल है, एटीन थाउजेंड टू हंड्रेड का एक इंपॉर्टेंट लेवल है, इसी लेवल पे मार्केट ने पूरे दिन ट्रेवल किया और इसी लेवल को इसे ट्रेड करने के बाद फिर से ने ब्रेकआउट किया और ब्रेकआउट करके वापस ये ऊपर चला गया। क्लियर। अब देखेंगे हम ये कल के वीडियो में डिस्कस डिस्कस हमने किया था कि मार्केट जो है डबल टॉप पैटर्न बनाया होता है, एक तरह से डबल टॉप पैटर्न बनाया होता है कि इसके ऊपर अगर मार्केट निकलता है तो हम इसको बाय करेंगे, लेकिन आज के दिन में क्या हुआ, सीधे गैप डाउन हुआ। और फिर अगर डबल टॉप पैटर्न बना हुआ तो आप देखेंगे एक ट्रिपल टॉप पैटर्न बन गया सेम, और same level eighteen thousand three hundred, इसलिए अब ट्रिपल, और यहाँ पे एक इन्वर्टेड हैमर भी बना और यहाँ से उसके बाद नेक्स्ट आपके रेड कैंडल बन गए, ठीक है। जिस टाइम लग रहा था मार्केट ब्रेकआउट कर जाएगा इस लेवल को, उसी उसी के टाइम पे मार्केट ये नीचे आ गया। लेकिन अब देखिए इसमें ट्रेड कैसे प्लान करना है। देखिए ये बैंक निफ्टी के मुकाबले निफ्टी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लग रहा है क्योंकि यहाँ पे पूरे दिन जो है एटीन थाउजेंड टू हंड्रेड पे पुट राइटर्स जो है बढ़ते चले गए हैं, ठीक है। अब इसी चक्कर में अब देखिए मार्केट अगर कल गैप अप मंडे को, यानी अब कल नहीं मंडे को बात कर रहे हैं, मंडे को अगर मार्केट गैप अप होता है तो जैसे ही ये हाई पार करता है, मतलब eighteen thousand three hundred twenty five ये लेवल अगर पार करता है मार्केट, तुरंत हम कॉल को बाय करेंगे।
Eighteen thousand eighteen thousand two hundred nine two hundred seventy five का स्टॉप लॉस लेकर हम इसको बाय करेंगे कॉल को। स्पॉट में स्पॉट की बात कर रहा हूँ मैं, फ्यूचर की बात नहीं कर रहा हूँ, ध्यान रखिएगा। क्लियर। अगर अगेन मार्केट यहाँ पे ध्यान रखिएगा, अगर मार्केट यहाँ से फिर से एक इन्वर्टेड हैमर टाइप का कैंडल बनाता है, जैसे आई ए बनाया है, तो अगेन सेल प्लान करेंगे और जो हमारा टारगेट होगा एटीन तो टू फिफ्टी और एटीन टू हंड्रेड, ये हमारा टारगेट होगा। स्टॉप लॉस हम दस से बीस पॉइंट का स्टॉप लॉस लेके इसको प्लान करेंगे, ऐसा हमको नहीं करना है। अगर मार्केट गैप डाउन होता है, क्लियर, तो गैप डाउन होने पे हम eighteen two eighteen two hundred के पास हम तुरंत फिर से बाय को इनिशिएट करेंगे, क्योंकि एटीन टू हंड्रेड पे बहुत अच्छे खासे पुट राइटर्स हैं जो मार्केट को इसके नीचे जाने नहीं देंगे। लेकिन किसी भी कंडीशन में हमको एटलीस्ट फिफ्टीन मिनट्स वेट करना पड़ेगा ताकि हम देख सकें कि मार्केट का सिनेरियो क्या है, मार्केट का मूड और माहौल क्या है। ये सारा डिपेंड करता है इसके बारे में। तो आई फ्रेंड्स, आप I hope friends आपको ये वीडियो आज एनालिसिस वीडियो आपको सब अच्छा लगा होगा, समझ में आएगा कैसे मार्केट में रियल मार्केट में हम ट्रेड को प्लान करते हैं और कैसे trading की जाती है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को जितना हो सके अपने फ्रेंड्स के पास जरूर शेयर करिए ताकि वो लोग भी इस तरह के एनालाइज को समझ पाएँ और अब ट्रेड को प्लान कर रहे हैं। और इस वीडियो को लाइक करके कमेंट जरूर करिएगा कि जिससे मैं समझ सकूं कि अगर इस तरह की वीडियो को पसंद आती है तो मैं आगे भी इस तरह की वीडियो को प्लान कर सकता हूँ। पूरा वीडियो देखने के लिए प्यारपूर्वक धन्यवाद।